एक गाँव में नमक का व्यापारी रहता था। उसके पास एक गधा था। व्यापारी रोज अपने गोदाम से दुकान तक नमक ले जाने के लिए गधे का इस्तेमाल किया करता। वह नमक को बोरी में भर कर गधे की पीठ पर लाद देता और उसके साथ साथ चलता हुआ दुकान तक आता। व्यापारी का गधा आलसी प्रवृत्ति का था। काम से बचने के लिए वह नित नए उपाय सोचता रहता। गोदाम से दुकान तक के रास्ते में एक नदी पड़ती थी, जिस पर एक छोटा पुल बना हुआ है। एक दिन नदी पर बने पुल पर चलते समय अचानक गधे का पैर फिसल गया और वह नदी में जा गिरा। नदी के पानी से नमक की बोरी भीग गई। जब तक व्यापारी ने गधे को पानी से निकालता, तब तक बोरी में भरा हुआ सारा नमक घुल चुका था। गधा जब चलने लगा तो उसे बोरी का भार बहुत कम महसूस हुआ और वह खुश हो गया। उसने सोचा कि अपने ऊपर लदा बोझ हल्का करने का ये बहुत बढ़िया तरीका है। अगले दिन वह फिर जानबूझकर नदी में गिर पड़ा। नमक पानी में घुल जाने से बोरी का वजन फिर से कम हो गया। उसके बाद से वह हर रोज ऐसा ही करने लगा। रोज रोज गधे की यह हरकत देखकर व्यापारी उसकी चालाकी समझ गया। उसने गधे को सबक सिखाने का फैसला किया। अगले दिन बोरी में नमक के स्थान पर रुई भरकर गधे की पीठ पर लाद दिया। रुई हल्की थी। इसके बाद भी आलसी गधे ने सोचा, क्यों ना रोज की तरह नदी में गिरकर वजन को कम किया जाए। इसलिए वह जानबूझकर नदी में गिर पड़ा। लेकिन इस बार बोरी में नमक नहीं बल्कि रुई थी। पानी में भीगकर रुई का वजन कई गुना बढ़ गया। गधा जब उठकर चलने को हुआ तो उस, उसे इतनी भारी बोझ लगी कि उसका बुरा हाल हो गया। उस दिन के बाद से उसने कभी आलस ना करने का निर्णय लिया। तो इस कहानी से हमें यही सीख मिलती है, आलस का फल कभी ना कभी मिल ही जाता है। एक ही उपाय है, हर बार कारगर सिद्ध नहीं होता। तो दोस्तों, आज की कहानी कैसी लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएँ। धन्यवाद।